namaskar doston, मेरा नाम गजेंद्र है। आज का जो video है उसके अंदर मैं आपको बताऊंगा double side pocket plazo की कटिंग कैसे की जाती है एंड उसकी स्टिचिंग किस तरीके से की जाती है। तो दोस्तों देखें, मैंने ये plazo बनाया है, सिंपल plazo है, लेकिन इसे मैंने दोनों साइड पॉकेट लगाए हैं। ये देखें, मैं आपको दिखा देता हूँ। एक साइड मैंने इस तरफ लगाया पॉकेट, ये देखें, और एक पॉकेट लगाया मैंने इस तरफ। तो दोस्तों बहुत ही बारीकी से मैंने video बनाई है और एक एक चीज़ को मैंने detail में explain Kiya है। यदि आप video को पूरा देखोगे तो आप भी दोनों साइड पॉकेट plazo की कटिंग और स्टिचिंग करना सीख जाओगे। मैं उम्मीद करता हूँ video आपको बहुत पसंद आएगी। यदि video आपको हमारा पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि सिलाई से संबंधित video मैं मेरे चैनल पर डालता रहता हूँ। आप समय को वेस्ट नहीं करते हुए इस plazo को बनाना सीख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये मेरे पास में ढाई मीटर कपड़ा है और इसी कपड़े में से आज मैं आपको बताऊंगा कि दोनों साइड पॉकेट वाले plazo की कटिंग और स्टिचिंग कैसे करते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैंने कपड़े को डबल फोल्ड किया हुआ इस तरीके से, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इस कपड़े को फोर फोल्ड करना है इस तरीके से, ये देखें, ठीक है। और करने क्या, इसके अंदर जो खुले वाला हिस्सा है ये आपको रखना है अपनी तरफ और जो बंद वाला हिस्सा है ये आपको रखना है सामने की तरफ। जब हम इसको इस तरीके से फोर फोल्ड कर लेते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये देखें नीचे से छोटा बड़ा है, आपको यहाँ पर बिल्कुल सीधा निशान लगाना है, क्योंकि हम इसके बराबर कटिंग करेंगे इस तरीके से। और एक निशान आपको दो इंच ऊपर लगाना है, क्योंकि हम इसे दो इंच नीचे से फोल्ड भी करेंगे। ये देखें, अब इसकी मैं कटिंग कर देता हूँ बराबर। अब ये वाला जो हमने निशान लगाया था दोस्तों, यहाँ से हम रखेंगे इसकी लंबाई। इसकी जो लंबाई है वो है सैंतीस इंच, यानी कि थर्टी सेवन। ये देखें, एक निशान मैं लगा रहा हूँ सैंतीस इंच पर बिल्कुल सीधा, और एक निशान मैं इसके दो इंच ऊपर लगा रहा हूँ, क्योंकि हम इसे दो इंच ऊपर से फोल्ड करेंगे नेफे के लिए इस तरीके से। ये वाला जो कपड़ा है ये तो चला जाएगा इलास्टिक में, और ये वाला जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ये चला जाएगा नीचे फोल्ड करने में। और इन दोनों निशानों के जो बीच की लंबाई बन रही है दोस्तों, वो बन रही है सैंतीस इंच, यानी कि थर्टी सेवन। ये देखें, आपको समझ में आ गया होगा कि मैंने निशान किस तरीके से लगाए हैं। अब बात करते हैं कमर के नाप की। इनका जो कमर का मेजरमेंट है दोस्तों वो है थर्टी फोर, यानी कि चौंतीस इंच, ठीक है। अब कपड़ा मेरे पास में फोर फोल्ड है, तो क्या करूँगा, जो चौंतीस बन रहा है इसका मैं चौथा हिस्सा कर लूँगा। चौथा हिस्सा जो बनेगा इसका वो बनेगा साढ़े आठ। आपको क्या करना है, यहाँ से किनारे को छोड़ देना है इस तरीके से। मैं बिल्कुल सीधा निशान लगा देता हूँ, ठीक है। और इस वाले निशान से आपको साढ़े आठ इंच रखना है इस तरीके से, ये देखें साढ़े आठ तो इसका फिक्स मेजरमेंट हो गया कमर का। और आपको चार इंच एक्स्ट्रा और लेना है, क्योंकि हम इसके अंदर पूरे के अंदर लगाएंगे इलास्टिक इस तरीके से। तो इसका एग्जैक्ट जो कमर का मेजरमेंट आएगा वो यहाँ पे आएगा। अब बात करते हैं दोस्तों इसका आसन किस तरीके से रखना है हमें। आसन निकालने का एक सबसे सिंपल फॉर्मूला है, हिप का जितना भी नाप होता है उसका आपको चौथा भाग लेना है और उसके अंदर डेढ़ इंच प्लस करना है। अब इनका जो हिप का मेजरमेंट है दोस्तों वो है अड़तीस इंच, ठीक है। अड़तीस का जो चौथा भाग बनेगा वो बनेगा साढ़े नौ इंच। अब साढ़े नौ में मैं दो डेढ़ प्लस करूँगा तो बन जाएगा ग्यारह इंच। आपको क्या करना है, ये वाला जो निशान है नीचे वाला, ठीक है, यहाँ से आपको अड़तीस का चौथा भाग लेना है। अड़तीस का चौथा भाग बन गया साढ़े नौ, ठीक है। और डेढ़ इंच इसके अंदर और प्लस करना है, टोटल बन जाएगा ये ग्यारह इंच। ये देखें दोस्तों, अब इस वाले निशान को बड़ा कर लेना इस तरीके से। अब ये वाला जो हमने निशान लगाया है, यहाँ से हम रखें इनकी थाई का मेजरमेंट। इनकी थाई का जो मेजरमेंट है दोस्तों वो है छब्बीस इंच। अब ये वाला जो निशान लगा रखा है ना हमने, इसके उस तरफ रखना है। छब्बीस का हाफ बनेगा तेरह इंच, तो आपको क्या करना है, तेरह इंच पर इस तरीके से निशान लगाना है। लेकिन मैं आपको एक बात बता देता हूँ दोस्तों, जब कभी हम प्लाजो बनाते हैं जो थाई का मेजरमेंट होता है वो एग्जैक्ट नहीं लिया जाता। इनका जो फिक्स मेजरमेंट है थाई का वो है चौबीस इंच, लेकिन मैं यहाँ पे छब्बीस रख रहा हूँ क्योंकि दो इंच मैं इसके अंदर लूजिंग रख रहा हूँ। तो ये हो गया इसका छब्बीस, इसका थाई का मेजरमेंट हो गया। अब बात करते हैं बॉटम की। अब जो इनका बॉटम है दोस्तों, नॉर्मली जो प्लाजो सिंपल प्लाजो होते हैं उनका जो बॉटम होता है वो भी ज़्यादा होता है। अब यहाँ से मैंने इसको तेरह इंच रखा है, तो आप भी इसको यहाँ से तेरह इंच ही रख सकते हो, आप कम भी रख सकते हो ज़्यादा भी रख सकते हो, लेकिन मैं इसको एक इंच कम रखूँगा। तेरह की जगह मैं रखूँगा बारह इंच। ये देखें बारह पे मैंने निशान लगा दिया। अब क्या करना है, इस निशान को इसमें मिलाना इस तरीके से। ये देखें दोस्तों, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, एक निशान ये वाला जो मैंने निशान लगाया था इसके दो इंच पीछे लगाना इस तरीके से, ठीक है। अब इस वाले निशान को इस वाले निशान में मिलाना है। ये निशान हल्का सा तिरछा लगता है, अंदर की तरफ लगता है, मैं बताऊंगा क्यों लगता है। इस तरीके से ये देखिए दोस्तों, एक निशान आपको इस तरीके से लगाना है और इसके अंदर आपको गोलाई देनी है इस तरीके से। ये देखें तो दोस्तों, निशान तो मैंने इसके अंदर लगा दिए हैं। अब मैं करूँगा इसकी कटिंग। ये वाला जो निशान है दोस्तों ये तो फिटिंग का हो गया, लेकिन मैं इसके अंदर एक्स्ट्रा मार्जिन भी रख रहा हूँ सिलाई लगाने के लिए। तो दोस्तों देखिए, प्लाजो की कटिंग तो मैंने कर दी है, बहुत सिंपल है। अब बात करते हैं पॉकेट की कटिंग हम किस तरीके से करेंगे, वो भी बहुत सिंपल है। ये देखिए दोस्तों, मेरे पास में कपड़ा है इस तरीके से, इसको मैं इस तरीके से फोल्ड कर देता हूँ, डबल फोल्ड हो गया ये। अब क्या करना है, इसको इस तरीके से फोर फोल्ड करना है। ये देखें दोस्तों, इस तरीके से। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले पॉकेट की लंबाई रखनी है। पॉकेट की जो लंबाई हम नॉर्मली रखते हैं वो रखते हैं पंद्रह इंच, लेकिन मैं इसमें दोनों साइड इलास्टिक यानी कि दोनों साइड पॉकेट लगाऊंगा और उसमें इलास्टिक भी लगाऊंगा। तो मैं यहाँ पर पॉकेट की जो लंबाई रखूँगा दोस्तों वो मैं रखूँगा सत्रह इंच। आपको क्या करना है, इस तरीके से सत्रह की जगह अट्ठारह इंच लेना है, क्योंकि एक इंच मार्जिन में भी चला जाएगा। और इसकी जो चौड़ाई है दोस्तों वो मैं रख रहा हूँ साढ़े छः इंच, ठीक है। यहाँ से भी साढ़े छः इस तरीके से। और आपको इसके अंदर इस तरीके से गोलाई में शेप देनी है, ये देखें इस तरीके से। अब ये वाला जो निशान है ये आपको इधर मिला देना नीचे की तरफ, ये देखें और इस निशान पे इसकी कटिंग करनी है, थोड़ा सा एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है। तो दोस्तों देखिए दोनों पॉकेटों की कटिंग मैंने कर दी है। अब Palazzo की कटिंग करना तो बहुत सिंपल था, मैंने आपको बता दिया। अब इससे भी सिंपल तरीके से मैं आपको बताऊंगा इसकी स्टिचिंग किस तरीके से करनी है। स्टिचिंग करने के लिए क्या करना है दोस्तों, ये देखें आपको जो दो पार्ट है वो तो इस तरीके से रखने हैं, एक के ऊपर एक इस तरीके से, ठीक है, और एक आपको इस तरीके से रखना है, एक के ऊपर एक और आमने सामने। अब हम क्या करेंगे, इनके आसन की सिलाई लगाएंगे। पहले तो इन दोनों को बराबर करना है इस तरीके से, ठीक है, और यहाँ पे आपको आधा या पौने इंच का मार्जिन देते हुए इस तरफ सिलाई लगानी है। सेम आपको इधर करना है। तो देखें दोस्तों दोनों आसनों में मैंने सिलाइयाँ लगा ली है, इस तरफ भी और इस तरफ भी। अभी मैं आपको ये वाला आसन दिखा देता हूँ। ये देखें इस तरीके से इसका आसन बन गया है। अब हम क्या करेंगे, इसके दोनों साइड पॉकेट लगाएंगे। पॉकेट लगाने के काफ़ी सारे तरीके हैं, लेकिन मैं आपको सबसे सिंपल और इजी तरीका बताऊंगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये रहा एक पॉकेट, ये रहा और एक ये रहा, ठीक है। एक पॉकेट इस साइड लगेगा और एक लगेगा इस तरफ, ठीक है। अब आपको क्या करना है, Palazzo को इस तरीके से रखना है, ओके। उसके बाद में ये देखें ये पॉकेट है हमारे पास में, यहाँ से हमने राउंड में जो कटिंग की थी ये हिस्सा नीचे रखना है और सीधा वाला रखना है ऊपर की तरफ। आपको क्या करना है, इस तरीके से इस पॉकेट को इसके ऊपर इस तरीके से रखना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, एक निशान आपको लगाना है चार इंच की दूरी पर यहाँ से, ये देखें, ठीक है, इस तरीके से। और एक निशान आपको लगाना है छः इंच की दूरी पर इस तरीके से। एक बार मैं आपको फिर से बता देता हूँ, एक निशान आपको यहाँ से चार इंच नीचे लगाना है और एक निशान लगाना है इस वाले निशान से छः इंच नीचे, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये वाला जो निशान लगाया है यहाँ से आपको आधा या पौने इंच सिलाई इस तरीके से लगानी है, उसके बाद में इस तरीके से लगानी है, ठीक है, और ऐसे निकाल देनी है। ये सिलाई मैं आपको मशीन पे लगा के दिखाता हूँ। ये वाली सिलाई लगाने के बाद क्या करना है, ये देखें आपको एक कट इस तरीके से लगाना है सिलाई तक, ठीक है, और एक कट आपको लगाना है यहाँ पर इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, ये देखें ये वाला जो पॉकेट है हमारा ये चला जाएगा अंदर की तरफ, ठीक है, और ये पॉकेट आपको इस तरीके से बन जाएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है, ये देखें ये जो राउंड में कटिंग किया है हमने इसको इस तरीके से फोल्ड करना है, ठीक है। और यहाँ पर ये देखें यहाँ पर आपको आधा पौने इंच का मार्जिन रखना है और इस तरीके से आपको सिलाई लगानी है। ये वाली सिलाई लगाने के बाद क्या करना है, ये देखें ये इस तरीके से चला जाएगा अंदर और आपका पॉकेट गुम बन जाएगा यहाँ से, ठीक है। अब ये इस तरीके से हो जाएगा, ये देखें मैं आपको दिखा देता हूँ, इस तरीके से, ठीक है। ये देखें दोस्तों, अब आपको क्या करना है, इसको इस तरीके से रखना है और ये वाला जो कपड़ा है इस तरीके से रखना है और इसके बराबर यहाँ से आपको दोनों पॉकेट के और एक Palazzo का कपड़ा यहाँ से सिलाई करनी है इसकी, और सेम आपको ऊपर से करना है। ये देखें इस तरीके से, ये देखें। अब आपको यहाँ से सिलाई स्टार्ट करनी है, यहाँ से लगाते हुए और यहाँ से निकाल देना है और एक फिर सिलाई इस तरीके से लगानी है। ये सिलाई मैं आपको मशीन पे लगा के दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, इस तरीके से आपको बराबर रखने कपड़े यहाँ से। उसके बाद में क्या करना है, ये देखें इस तरीके से आपको यहाँ से ऐसे रखना है इसे। सेम आपको इधर करना है इस तरीके से, इन कपड़ों को बराबर रखना है इसके और सिलाई लगानी है। अब इस तरीके से घुमाना है इसको। तो देखिए दोस्तों, ये सिलाई हमने लगा ली है। एक बार मैं आपको इसके अंदर मेरा हाथ डाल के दिखा देता हूँ। ये देखें इस तरीके से। अब ये तो इसका सीधा वाला हिस्सा है दोस्तों, अब मैं आपको अंदर से भी दिखा देता हूँ। ये देखें, ये यहाँ से भी गुम हो गया और कितनी फिनिशिंग से हमारा पॉकेट लग गया है। ये देखें दोस्तों, अब जिस तरीके से हमने इधर पॉकेट लगाया है, ठीक है, सेम इसी तरीके से हम इस साइड भी पॉकेट लगा लेंगे। तो देखिए दोस्तों, मैंने इस तरह भी पॉकेट लगा लिया है। अब दोनों तरफ इसमें पॉकेट लग गए हैं। मैं एक बार आपको दूसरी साइड पे दिखा देता हूँ। ये देखें, एक पॉकेट तो ये हो गया, ठीक है, और एक पॉकेट हो गया ये वाला, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसे साइड से जोड़ेंगे। किस तरीके से, इस वाले पार्ट को इस तरीके से रखना है, ठीक है। अब ये दूसरा वाला पार्ट है हमारे पास में, इसको आपने रखना है इस तरीके से, ये देखें इस तरीके से, ठीक है। और नीचे इनके चारों ये पार्ट मिलाना है, एक वाला यहाँ मिलाना है आपको इस तरीके से, ठीक है, और दूसरा आपको मिलाना है इस तरीके से, ठीक है। अब क्या करना है, जो हमने ये किनारी दिख रही है इसके अंदर, जो किनारी एक्स्ट्रा रखी थी उसके इस तरफ आपको सिलाई लगानी है, बिल्कुल सीधी सीधी। इन दोनों को इस तरीके से रखना है और सिलाई बिल्कुल सीधी सीधी आपको लगाते जाना है। ये देखें और ये देखें, यहाँ तक आपको सिलाई लगानी है जहाँ तक पॉकेट लगा हुआ है, ठीक है। इससे आगे जो सिलाई लगानी है वो किस तरीके से लगानी है वो मैं आपको मशीन पे बताता हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ से हमारा पॉकेट स्टार्ट है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसको इस तरीके से रखना है, लेकिन जो सिलाई लगानी है ये बड़े ध्यान से लगानी है, ऐसा ना हो हमारा पॉकेट बंद हो जाए। यहाँ से पॉकेट स्टार्ट है, आपको सिलाई यहाँ लगानी है, पॉकेट को इस तरीके से कर देना है और इस कपड़े में इस तरीके से, ये देखें बिल्कुल सीधी सिलाई लगानी है। मैं आपको दिखा देता हूँ। इस तरीके से इसको मैंने इधर किया, इसको बराबर किया और ये देखें, ध्यान रहे पॉकेट बंद नहीं होना चाहिए। इस तरीके से पीछे से रखा है पॉकेट को।
ये देखिए दोस्तों, जो पॉकेट है हमारा ये बंद नहीं हुआ है, इसमें आराम से हाथ चला जाएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जैसे मैंने इधर सिलाई लगाई है सेम आपको इधर सिलाई लगानी है, यहाँ पर भी ऐसे ही करना है। ये जो पॉकेट इसको पीछे सरका देना है इस तरीके से और इस कपड़े कपड़े में सिलाई लगानी है। तो देखिए दोस्तों, दोनों साइड मैंने सिलाइयाँ लगा ली हैं, इस तरफ भी और इस तरफ भी। अब आपको क्या करना है, ये देखें नीचे से जो हमने एक्स्ट्रा लिया था दो इंच, आपको निशान नज़र आ रहा होगा ये वाला। अब इसको इस तरीके से फोल्ड करना है, हाफ इंच इस तरीके से और डेढ़ इंच आपको इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से दोनों पाँचे फोल्ड करने हैं और बिल्कुल सीधी सीधी सिलाइयाँ लगानी है। दोनों साइडों से मैंने इसे ऐसे फोल्ड कर दिया है। अब आपको क्या करना है, ये देखें इनको इस तरीके से पकड़ना है बिल्कुल बराबर यहाँ से, और यहाँ से आपको पौना इंच का मार्जिन रखना है। जो हमने एक्स्ट्रा मार्जिन लिया था यहाँ पर, ये वाला देखें इस तरीके से यहाँ से पकड़ते हुए इसमें इस तरीके से इनको बराबर करना है ऐसे, और आपको सिलाई लगानी है इस तरीके से, ठीक है। और ये जो आसन है दोनों आपको यहाँ पे इस तरीके से मिल जाएंगे, और ये वाली सिलाई यहाँ से लगाते हुए आपको इस तरफ निकालनी है। ये वाली सिलाई भी देखिए मैंने इसके अंदर लगा ली है इस तरीके से। अब मोस्टली ये बनकर कंप्लीट है, सिर्फ इसके अंदर एक काम बाकी रह गया इलास्टिक का। अब इलास्टिक इस तरीके से लगानी है। ये देखिए दोस्तों, हमने जो इसको एक्स्ट्रा लिया था ऊपर से फोल्ड करने के लिए, आपको क्या करना है, इस तरीके से इसे रखना है, ठीक है। इस तरीके से इसको एक बार ऐसे हाफ इंच फोल्ड करना है, ठीक है। उसके बाद में डेढ़ इंच इसको इस तरीके से फोल्ड करना है, ये देखें। और किनारे में आपको सिलाई लगानी है, लेकिन आपको करना क्या है, सिलाई पूरे में नहीं लगानी, जैसे यहाँ से आपको सिलाई स्टार्ट करनी है, ठीक है। चौक टूट गया है, ये देखें इस तरीके से यहाँ पे सिलाई स्टार्ट करनी है और यहाँ पे लाके ख़त्म कर देनी है। ये सिलाई किस तरीके से लगेगी ये मैं आपको मशीन पे बताता हूँ। इस तरीके से हाफ इंच, ठीक है। उसके बाद में आपको डेढ़ इंच इसको इस तरीके से फोल्ड करना है, और ये देखें इसको हल्का से फोल्ड करते जाना है। यदि आप इसको इस तरीके से खींचोगे, इसको खींचोगे, नीचे वाले कपड़े को खींचोगे तो होगा क्या, इसमें झोल आ जाएगा। बिल्कुल हल्के हाथों से इसको इस तरीके से फोल्ड करना है, ये देखें। ये देखिए दोस्तों, इतनी जगह मैंने यहाँ से छोड़ दी है। ये जगह मैंने इसलिए छोड़ी है क्योंकि यहाँ से मैं डालूँगा इसके अंदर इलास्टिक। तो नेफे को मैंने देखे पूरा फोल्ड कर दिया है, इधर से भी और इधर से भी, ठीक है। सिर्फ मैंने यहाँ से दो इंच के आसपास जगह छोड़ दी है। ये मैंने इसलिए छोड़ी है क्योंकि यहाँ से मैं डालूँगा इलास्टिक, ठीक है। अब इलास्टिक इस तरीके से डालते हैं, जो ऐसी पैंटें होती है, फिर Palazzo होता है जिनमें चारों तरफ इलास्टिक होती है, उनमें जो इलास्टिक का मेजरमेंट रखना किस तरीके से रखना है। जितनी भी कमर है दोस्तों उससे चार इंच कम इलास्टिक लेनी है। ये देखें मैंने यहाँ पर जो इलास्टिक लिए मैंने लिए तीस इंच, ठीक है। अब इनकी जो कमर है वो है दोस्तों थर्टी फोर यानी कि चौंतीस इंच। अब क्या करना है आपको, इस तरीके से पिन में इसको डालना है ये देखें, और यहाँ से आपको इलास्टिक डालनी इस तरीके से नाड़े की तरह, और यहाँ से आपको निकालनी है। तो देखिए दोस्तों, ये इलास्टिक इस तरफ से निकल गई है। मैं इस तरीके से पिन को निकाल दूंगा। अब क्या करना है, ये इलास्टिक है, इसको इस तरीके से पकड़ के यहाँ पे आपको दो तीन सिलाई लगानी है और इसको इसमें जोड़ना है। इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद ये इलास्टिक इसके अंदर चली जाएगी। ये देखें, अब ये जो खाली जगह बची हुई थी यहाँ पे आपको सिलाई लगानी है। देखिए दोस्तों, इलास्टिक इसके अंदर लग गई है, मैंने वो जगह भी बंद कर दी है। अब हम क्या करेंगे, इसके बीच में सिलाइयाँ लगाएंगे एक दो, ताकि इलास्टिक अपनी जगह रुकी रहे। क्या करना है, इसको इस तरीके से करना है और जो सुई है मशीन की, इसको इसके अंदर इस तरीके से डालना है, ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद में जो गैदर्स हैं ये इस तरीके से करनी है और इसको ये देखिए मेरा हाथ इस तरीके से है, इसको ऐसे खींचना है और पीछे से भी ऐसे खींचना है, ठीक है, और आपको सिलाई लगानी है। जहाँ भी मशीन रोकनी है सुई अंदर होनी चाहिए इस तरीके से, गैदर्स इस तरफ, ये देखिए इसको ऐसे खींचना है और एक हाथ पीछे से इस तरीके से। तो दोस्तों ये देखें, एक सिलाई मैंने इसके अंदर लगा दी है। अब जिस तरीके से मैंने इसमें खींच के एक सिलाई लगाई है, एक सिलाई मैं इसके ऊपर यहाँ लगाऊंगा और एक सिलाई लगाऊंगा मैं यहाँ पर। तो देखिए दोस्तों, इलास्टिक मैंने इसके अंदर लगा ली है, कितनी फिनिशिंग से इलास्टिक लगी है। हमारा प्लाजो बनकर कंप्लीट है। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखें इस तरीके से, ये इसका फ्रंट है और ये देखें दोस्तों, ये इसका बैक है। और सबसे बड़ी बात क्या है, इसके अंदर मैंने दोनों साइड पॉकेट लगाए, ये देखें, एक इस तरफ और एक इस तरफ। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आज का video आपको बहुत पसंद आया होगा। यदि आपको हमारी video पसंद आई है तो आप हमारी video को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि सिलाई से संबंधित इसी तरह की video मैं लाता रहता हूँ। अब मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए thank you so much.